देवी और सज्जनों, मुझे बहुत ही खेद के साथ आप लोगों को ये सूचित करना पड़ रहा है कि हमारा लेजेंडरी नोट सेवन प्रो अब हमारे बीच नहीं रहा है। इसने साढ़े तीन साल हमारा साथ दिया है। सब लोग कमेंट्स में इसे श्रद्धांजलि देंगे।
हाँ भाई, क्या हाल है? तो हम सब अपने अपने laptop से बेशुमार प्रेम, प्यार, मोहब्बत, इश्क एटसेट्रा एटसेट्रा करते हैं और हम सब चाहते हैं कि यार हमने इतने पैसे खर्च करके कोई laptop लिया है तो वो ज्यादा से ज्यादा लंबे समय तक चलनी चाहिए। लेकिन जाने अनजाने में हम सब कुछ ऐसे काम करते हैं अपने laptop के साथ जो धीरे धीरे उसकी लाइफ को कम करती हैं। इन शॉर्ट आपके laptop को किल करती है। तो ऐसी प्रैक्टिसेस हमें अवॉइड करनी चाहिए, जिसमें से सबसे पहली प्रैक्टिस है अपने laptop को हमेशा चार्ज पे लगा के यूज करना। हम सब क्या करते हैं, अपने laptop को ऑन करते हैं और सीधा उसके अंदर चार्जर घुसेड़ देते हैं बिना ये देखे कि भाई उसमें बैटरी परसेंट है कितनी, उसको चार्ज चाहिए भी या नहीं। गलत बात है बच्चों, हमेशा तभी अपने laptop को चार्जिंग पे लगाओ जब जरूरत हो, ताकि उसकी बैटरी हेल्थ सालों साल अच्छी मेंटेन रहे। हाँ, कुछ लोगों के लैपटॉप्स ऐसे होंगे जिनमें अगर चार्जर ना लगाओ तो वो सिर्फ पांच से दस मिनट चलेंगे। अब उन्हें तो चार्ज पे लगा के ही यूज करना पड़ेगा भाई, मैं समझता हूं उनके दिल का दर्द, उन्हें तो चार्ज पे लगा के ही अपना laptop यूज करना पड़ेगा हर टाइम। मैं भी उनमें से एक हूं। और बाकी की टिप्स जानने से पहले दो पल ठहर के उस सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कर दीजिए देवी और सज्जनों। वैसे तो सारे सज्जन ही हैं, कोई देवी तो दिखती ही नहीं है। अब हम रोज रोज अपने laptop को यूज करते हैं तो जाहिर सी बात है कि उसके ऊपर काफी बार डस्ट या मिट्टी जमा हो जाती है। तो ज्यादातर लोग ना अपने laptop को गलत तरीके से साफ करते हैं। हम लोग क्या करते हैं, देखा कि भाई साहब डिस्प्ले पे ना ऐसे डस्ट वस्ट सी आ रखी है, सूखा कपड़ा उठाया उस पर मार दिया, दुनिया भर के स्क्रैच आ जाएंगे उस पे। कुछ लोग तो और महान होते हैं भाई, सीधा कॉलिन मार देते हैं डिस्प्ले पे। सही तरीका क्या है, पहले तो एक साफ कपड़ा ले लो, अपने सॉक्स से मत साफ करो अपने laptop को यार। अगर वो कपड़ा माइक्रोफाइबर क्लॉथ हो तो और अच्छी बात है। उसके बाद उसको थोड़ा सा गीला कर लो और फिर आराम आराम से जेंटली अपने डिस्प्ले को साफ कर लो। डायरेक्ट डिस्प्ले पे पानी मत मारना। तीसरी प्रैक्टिस क्या है कि जब हमने laptop चला लिया, हमारा काम हो गया, तो हम पूरी फ्रस्ट्रेशन के साथ उस laptop को बंद करते हैं। या फिर कभी-कभी हमें जल्दी हो रही होती है तो हम बहुत ज्यादा स्पीड के साथ और बहुत जोर लगा के उस laptop को खोलते हैं। ये भी नहीं करना होता, क्योंकि इससे ओवर टाइम ना laptop के हिंज वीक हो जाएंगे। मेरे खुद के दोस्त के laptop के हिंज खराब हो गए थे भाई, एक्सपीरियंस से बोल रहा हूं। तो अगर अगली बार laptop यूज करने बैठो तो थोड़ा आराम से, प्यार से। चौथी गलत प्रैक्टिस है अपने laptop के हीटिंग वेंट्स को ब्लॉक कर देना। ऐसा जनरली होता है जब हम अपने laptop को बेड पे या रजाई पे रख के यूज करते हैं। तो जब हम ऐसा करते हैं तो laptop जो हीट प्रोड्यूस करता है ना, वो बाहर नहीं आ पाती, वो अंदर ही रह जाती है और वो गर्माहट हमारे laptop के अंदर के कंपोनेंट्स को खराब करती है। इससे laptop की long term performance, battery life वगैरह पे फर्क तो पड़ेगा ही, लेकिन जब हम उसके वेंट्स ब्लॉक करके उसको उसी टाइम यूज भी कर रहे होते हैं ना, तब भी laptop की ओवरऑल स्पीड कम हो जाती है, क्योंकि laptop सेंस कर लेता है कि भाई laptop हो रहा है गर्म, तो वो खुद को और ज्यादा गर्म होने से बचाता है, इसलिए सारे कंपोनेंट्स को वो बहुत ज्यादा स्लो कर देता है ताकि और हीट प्रोड्यूस ना हो। और इसी चीज को अंग्रेजी में थ्रॉटलिंग कहते हैं। तो भाई laptop को हमेशा या तो टेबल पे रख के यूज करना है, या फिर और एक बेटर ऑप्शन बताता हूं, एक laptop Stand खरीद लो। एक बढ़िया सा value for money laptop stand का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। पांचवी कौन सी गलत चीज करते हैं हम अपने laptop के साथ? जब हमने बहुत टाइम तक अपना laptop यूज कर लिया तो उसका चार्जर और उसकी केबल्स भी धीरे धीरे खराब होने लग जाती हैं। ऐसे में कई बार पूरा का पूरा चार्जर ही खराब हो जाता है और नया खरीदना पड़ता है। तो ज्यादातर लोग क्या करते हैं ना कि लोकल शॉप पे कोई भी laptop का चार्जर उठा के ले आते हैं। पर करना क्या होता है, जिस ब्रांड का तुम्हारा laptop है उसी ब्रांड का चार्जर दोबारा खरीद लो। मान लो अगर तुम्हारा एचपी का laptop है और तुम्हारा चार्जर खराब हो गया है तो दोबारा एचपी का ही चार्जर खरीदो। या फिर दूसरा ऑप्शन है कि कोई भी चार्जर ले सकते हैं, लेकिन वो चार्जर एक रेप्यूटेड ब्रांड का होना चाहिए, अच्छी क्वालिटी का। और छठी टिप है जो बहुत कम लोग फॉलो करने वाले हैं, लेकिन एक एग्जांपल के साथ समझाता हूं कि भाई जैसे हम अपने फोन के ऊपर कवर लगाते हैं, स्क्रीन गार्ड लगाते हैं, उसको बहुत एकदम से सहेज के रखते हैं ना, वैसे ही अपने laptop के ऊपर भी स्क्रीन गार्ड और कीबोर्ड कवर लगाना चाहिए ताकि आपकी laptop की डिस्प्ले स्क्रैचेस से बच जाए। और भाई बहुत बार क्या होता है ना कि laptop की जो कीबोर्ड कीज होती हैं उसके स्क्रैचेस डिस्प्ले के ऊपर पड़ जाते हैं, जो बहुत गंदा लगता है। और वीडियोस वगैरह देखते हुए, मीडिया कंजम्पशन करते हुए भी ओवरऑल एक्सपीरियंस बहुत ज्यादा खराब हो जाता है अगर इतने सारे स्क्रैचेस होंगे डिस्प्ले के ऊपर। तो भाई laptop के लिए स्क्रीन गार्ड तो लगा ही लेना चाहिए और एक कीबोर्ड कवर भी यूज कर सकते हैं, जिसके दो फायदे होंगे। पहली बात तो कीबोर्ड के अंदर डस्ट नहीं जाएगी और दूसरी चीज कीबोर्ड कीज का पैटर्न भी डिस्प्ले पे नहीं छपेगा। तो भाई यही थी कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स जिन्हें फॉलो करके हम अपने laptop की लाइफ को बहुत ज्यादा बढ़ा सकते हैं और उसे सालों साल यूज कर सकते हैं। बाकी बस यही थी आज की वीडियो। ये रही बाकी वीडियोस, वक्त हुआ तो जरूर देखना। मैं वो तीन मैजिकल वर्ड्स दोबारा से बोल देता हूं, लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। ठीक है, मिलते हैं अगली वाली में।